नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं BNN News तो चले शुरात करते हैं आज की धर्म से जुड़ी बड़ी खबरों से तिरुचुरा नामा के एक छोटा सा गाउ है इस गाउ में देवी पद्मावती का सुन्दर मंदर है यह मंदर अलमेल मंगाप्रम के नाम से भी जाना जाता है लोग मानिया ताख है कि तिरुपती बालाजी की मंदर में नांगी मुराद तभी पूरी होती है जब श्वत ₂वहात देवी पद्मावती का आशरवाद भी लेए दक्षिन भारत का सुवन मंदिर भारतियर्राज तमिल्नादु के जलें वेलु में इस्थित तिरु मलय को डूगाउँ श्विपुरं में इस्थित महा लक्शनी मंदर को दक्षिन भारत का सुवन बात कहा जाता है सो की प्राप्ति हुई थी यह मंदर अपने सोने के खजाने के लिए विश्व भर में रस्षद है मुंबई का महलक्षमी मंदर समुद्र के किनारे बीदे साई मार्ग पर रिस्थति यह मंदर अत्यंत सुंदर आकरशक और लाक लोगों की आस्था का प्रमुक केंद्र है या कहे कि इतिहास के अनुसार इस महलक्षमी मंदर की स्थापना अंग्रेजों के काल में हुई कोनापुर का महलक्षमी मंदर कोनापुर महराश्पुर का एक जिला है कहा जाता है कि यहां स्थित महलक्षमी मंदर का निर्मार चलोके शासर कुर्ण देव ने सात्वी शताप्ति मे करवाया था लक्ष्मी नारण मंदर दिली के प्रमख मंदरें में से एक लक्ष्मी नारण मंदर को मुल रूप से 1622 में वीर सिंग देवे में बनवाया था उसकी बाद प्रतवी सिंग ने 1793 में इसका जिर्नो धार कराया इंदौर का महलक्ष्मी मंदर इंदौर शहर के मंदर का निर्मान 1832 में मलहार राओ दित्यों ने कराया था 1933 में यह तीन तलों वाला मंदर था जो आग के कारण तहसनेस हो गया था 84 मंदर यह मंदर हिमाचल प्रदेश के चंबा से 65 किलोमेटर दूर भरमाओर जिला नगर में इस्थित है यहां महालक्षमी के साथ गणेश जी और नरसेंग भगवां की मूर्ती भी इस्थित है चंबा का लक्षमी नारेण मंदर हिमाचल के चंबा में इस्थित यह मंदर पारंपरिक वास्तुकारी का और मूर्ती कला का उत्केश्ट उधार नगरे चंबा के छे प्रमुक मंदरों में यह मंदर सबसे विशाल और प्राचीन है अश्थ लक्षमी मंदर जिन्ने के इलेट समुद्री तड़ के पास स्थित यह मंदर लगबग पैंसट फीट लंबा और पैंतालीस फीट चोड़ाग है मंदर में देवी लक्षमी के आठ स्वरूप चार मंजल में बने आठ अलग-अलग कमरों में स्थापित है इस मंदर में देवी लक्षमी अपने पती भगवान विश्णों के साथ मंदर की दूसरी मंजल में विराज हुत है अब तक लिबस अतना की ऐसी ही धर्म से जोड़ी बड़े ख़बरों को देखने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे बी एनन नियूज